Dear student, we have to discuss about Swedish preschool education for sustainability. हम प्री स्कूल एजुकेशन की बात कर रहे हैं स्वीडन के अंदर, और स्वीडन के अंदर जब हम प्री स्कूल की बात की तो 2019 के अंदर जो है उन्होंने रिवाइज्ड करिकुलम डॉक्यूमेंट तैयार किया। इसके अंदर जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर था, जो एक चैलेंज बन गया और चैलेंज की सूरत अख्तियार की, जब हम टीचर्स की टीचिंग ट्रेनिंग की बात करते हैं तो उसमें एक सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो है वो टीचिंग प्रैक्टिस का होता है। जिस तरीके से तमाम प्रोफेशनल्स ने अपने प्रोफेशन के अंदर जाकर कुछ अरसा गुजारना होता है, जहाँ पे जो थेरी वो पढ़ते हैं उसको प्रैक्टिस करते हैं। डॉक्टर जैसे हॉस्पिटल में जाते हैं, इंजीनियर जो हैं वो मुख्तलिफ़ कंपनियों में जाते हैं जो प्रोफेशनल डिग्रियाँ हासिल कर रहे होते हैं, बिज़नेस के स्टूडेंट जो हैं वो बिज़नेस की दुनिया में जाते हैं। इसी तरीके से जो टीचर्स हैं, जो टीचर्स प्रोफेशन अडॉप्ट करना चाहते हैं, वो स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में जाते हैं। वहाँ पे जाकर जो उन्होंने थेरीज पढ़ी होती हैं उन थेरीज को प्रैक्टिस करते हैं। इसको जब हम अपनी ज़बान में बात करते हैं तो इसे हम कहते हैं टीचिंग प्रैक्टिस। आम तौर पे एलिमेंट्री टीचर्स जो हैं वो एलिमेंट्री स्कूलों में जाते हैं, सेकेंडरी एजुकेशन हासिल करने वाले जो बच्चे होते हैं वो सेकेंडरी स्कूल्स में जाते हैं अपनी टीचिंग प्रैक्टिस करने के लिए। जिनका फोकस कॉलेज होता है वो कॉलेज में जाते हैं, जिनका फोकस यूनिवर्सिटी होता है तो वो यूनिवर्सिटी में करते हैं। यहाँ एक प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम क्या है कि प्री स्कूल के अंदर टीचिंग प्रैक्टिस के लिए वो तमाम अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल नहीं है। स्वीडन के हवाले से बात करें या पूरी दुनिया के हवाले से बात करें, मैं अब अगर दूसरी दुनिया के हवाले से बात करूं तो वहाँ पे भी ये इशू है कि वो एक्सपीरियंस, टीचिंग एक्सपीरियंस उस तरह हासिल नहीं कर सकते जिस तरीके से तमाम प्रोफेशनल को हासिल करनी चाहिए। इसका मतलब है कि इन टर्म्स ऑफ डिग्री अगर हम उनकी बात करें तो उनके प्रोफेशन के अंदर टीचिंग प्रैक्टिस जो है वो एक मेन कंपोनेंट है।
टीचिंग प्रैक्टिस की जो लैक होगा वो उनकी डिग्री के ऊपर एक सवालिया निशान होगा। भाई आपने एक प्रोफेशनल डिग्री हासिल की है, प्रोफेशनल डिग्री के अंदर आपने सब कोर्स पढ़ लिया है, थेरीज आपने पढ़ ली है, लेकिन क्या आपने उसकी प्रैक्टिस, टीचिंग प्रैक्टिस अप्रोप्रिएट की है या नहीं की? यहाँ पे जो करिकुलम का टाइटल दिया गया वो सस्टेनेबिलिटी दिया गया, हेल्थ एंड द वेलबींग। अब देखिए हम बात क्या कर रहे हैं, हम कह रहे हैं sustainability, health and wellbeing. अब बच्चों को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की गई कि वो ना सिर्फ नॉलेज हासिल करें मुख्तलिफ चॉइसेस की, make and contribute to the sustainable. इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो करिकुलम है वो तो अलाइन है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ। इसका मतलब ये हुआ कि उसमें इकोनॉमिक फैक्टर भी इन्वॉल्व होगा, उसके अंदर सोशल फैक्टर भी इन्वॉल्व होगा, उसके अंदर इन्वायरमेंटल फैक्टर भी इन्वॉल्व होगा। इसका मतलब है हम बच्चे को इन्वायरमेंट के बारे में भी पढ़ाएंगे, उसको अवेयरनेस देंगे, उसको बताएंगे कि पानी के ज़ाया करने से क्या होगा, उसको बताएंगे कि पोल्यूशन की वजह क्या बन रही है, क्योंकि हमने उसके साथ अलाइन करना है। अब ये जो मॉडर्न करिकुलम बनाया गया स्वीडन के अंदर, इसके अंदर इस बात को बहुत ज़्यादा फोकस किया गया। इसका जो पहला करिकुलम डेवलप किया गया था 2019 से पहले जो करिकुलम बनाया गया था, उसके अंदर इसको ज़्यादा फोकस नहीं किया गया था, या यूँ समझ लें कि उसके अंदर ज़्यादा मीनिंगफुल एंगेजमेंट नहीं थी। यूँ समझ लें कि इग्नोर तो नहीं था, लेकिन अगर हम दूसरे हवालों से बात करें, प्री स्कूल के हवालों से बात करें और सस्टेनेबिलिटी के हवाले से बात करें, तो उसके लिहाज से उसकी मीनिंगफुल एंगेजमेंट नहीं थी। ये जो 2019 का करिकुलम बनाया गया, इस करिकुलम के अंदर ना सिर्फ इसको फोकस किया गया बल्कि इसको एक बेस बनाया गया, जिस बेस को अलाइन किया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ, और उसके अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो तमाम चीज़ें थी, इकोनॉमिक्स थी, या उसके अंदर जो है ना हमारे पास अदर फैक्टर्स जो भी उसके बनाए एसडीजी के गोल्स दिए हुए थे, उन तमाम गोल्स की रोशनी में ये बनाया गया।
तो अगर आप यूँ कह सकें कि इसके अंदर करिकुलम के अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर था वो ये था कि ये इस लिहाज से बहुत इनरिच था, और अगर मैं ऑन द अदर साइड करूं तो इसके अंदर जो लैकिंग थी वो टीचिंग प्रैक्टिस की थी। कोई भी प्रोफेशनल एजुकेशन जो है वो उससे रिलेटेड प्रैक्टिस के बगैर मुकम्मल नहीं होता। इसकी जो टीचिंग प्रैक्टिस का कंपोनेंट था वो वीक था। ओवरऑल अगर हम 2019 के रिवाइज करिकुलम की बात करें तो वो इनरिच था।